तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होली आने वाली है, मैंने भी थोड़ी थोड़ी चीज़ें बनानी शुरू कर दी हैं। मैंने एक बहुत ही हेल्दी से लड्डू बनाए थे जो मैं आपको लिए लेकर के आई हूँ। तो दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी कोशिश पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ एक लाइक दीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, मैंने आज बनाए हैं बेसन के लड्डू, वो भी बिना शक्कर के। हम सभी हेल्दी खाना चाहते हैं आजकल, लेकिन हमें हेल्दी ऑप्शंस नहीं मिलते हैं सबसे बड़ी। तो मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया था जो बहुत ही सफल रहा। तो मैंने सोचा जब इतना अच्छा हाँ सबको पसंद आया है, रिस्पॉन्स मिला है, तो वही आप लोगों को भी बताया जाए। तो हमने यहाँ पर घी लिया है, मैंने पौन कप घी लिया है और इसके साथ ही मैं यहाँ पर डाल दिए इसमें मैंने घी में। जैसे ही घी गर्म हुआ ना तो हम इसमें डाल देंगे बा, कटे हुए बादाम। आपके पास बादाम नहीं है तो कोई दूसरी मेवा ले सकते हो और बिना मेवा के भी ये बहुत अच्छे बनेंगे। और इसके साथ ही डाल दिया इलायची पाउडर। इसके साथ ही हमने इसमें लगभग डेढ़ कप के आसपास लिया है मैंने यहाँ पर बेसन। बेसन हमें बस ध्यान से लेना है, मोटा बेसन लेना है। जो नॉर्मल बेसन हम लोग यूज करते हैं ना घर में कढ़ी बनाने के लिए या पकौड़े बनाने के लिए, वो नहीं लेना है आपको। बाज़ार से यदि आप ला रहे हैं तो डेढ़ नंबर बेसन कह के लाइएगा। और मोटा बेसन मैं अभी दिखाऊंगी कि मैंने जो बेसन लिया है वो पैकेट में आपको दिखाऊंगी कि मैंने कौन सा वाला बेसन लिया है। मोटे वाले बेसन को लेने से क्या होता है ना दोस्तों कि जो हमारे लड्डू बनते हैं वो दानेदार बनते हैं। मैं हमेशा शक्कर के बनाती थी, लेकिन इस बार मैंने प्रयोग किया कि मैंने पहले एक कप डाला था, आधा कप अभी डाला है, भूल गई थी मैं, तो मैंने फिर बाद में अभी डाल दिया है। और उसके बाद में हम इसको चलाते रहेंगे। चलाते हुए ना शुरू में पता ही क्या होता है कि ये बेसन जो होता है ना वो आपको ऐसा लगा करे घी बहुत कम है, बिल्कुल मत घबराइएगा, घी ज़्यादा नहीं डालना है। हम अगर आपको घी कम लगेगा तो आप लड्डू बनाते समय डाल सकते हो। बेस होता क्या है ना कि जब हम बेसन को डालते हैं तो फिर बेसन में घी पूरा एब्जॉर्ब होता है। धीरे धीरे जब आप जैसे ही चलाते जाएंगे, बस ध्यान रखने वाली बात दोस्तों ये है कि इसको छोड़िएगा मत, धीमी आंच पर रख दीजिए और फिर आप चलाते रहिए इसको धीरे धीरे। तो ये जो बेसन है ना जब भुन के आता है तो बहुत ही सुगंध वाला, बहुत ही अच्छी सुगंध वाला बेसन भुनता है। तो हम धीरे धीरे इसको चलाते रहेंगे और चलाने के बाद में आप जैसे ही चलाओगे ना धीरे धीरे आप खुद देखोगे कि जो बेसन है वो जो घी है वो बेसन में एकदम से मिलना शुरू हो जाता है। बेसन पहले थोड़ा सा लूज होता है। ये देखिए, ये वाला मैंने गंगवाल का बेसन लिया है, मोटा जिस पर लिखा हुआ है वो पैकेट लीजिएगा। सादा वाला मील बेसन बिल्कुल नहीं लेना है। जो मील बेसन होता है ना वो हम सेव के लिए प्रयोग करते हैं, जो नमकीन बनाते हैं ना, सेव या पकौड़े या कढ़ी बनाते हैं उसके लिए यूज करते हैं। लेकिन जो ये मोटा वाला बेसन होता है ना, इससे लड्डू बहुत अच्छा बनता है। तो आप यही वाला बेसन लीजिएगा और फिर लड्डू बनाइएगा। हाँ, गुड़ की जगह आप चाहें तो शक्कर डाल सकते हैं, लेकिन उसमें भी पिसी शक्कर मत डालिएगा। एक तगार करके आता है जो चाशनी से बनाया जाता है, जो शक्कर का रवा भी जिसको बोलते हैं, वो लीजिएगा बाज़ार से तो उससे बहुत अच्छे लड्डू बनेंगे आपके, इस बात की गारंटी है। तो मैं तो आज आपको गुड़ के लड्डू बनाना बता रही हूँ। गुड़ का फ्लेवर भी बेसन के साथ बहुत अच्छा जाता है और बहुत ही अच्छे लड्डू बनेंगे, आप देखिएगा। तो ये देखिए, जब बेसन, आपने देखा ना, मैंने जब शुरू किया था तो कैसे एकदम सूखा सूखा लग रहा था, लेकिन मैंने ज़रा भी घी और ऐड नहीं किया है। उसी घी को हमने जब भूनते रहे ना तो घी बिल्कुल जब बेसन में मिक्स हो जाता है और जब घी इस तरह से पूरा मिक्स हो जाए, आपको लगे कि पूरा घी एकदम मिक्स हो चुका है तो यही इस चीज़ की पहचान भी होती है कि हमारा घी पूरा भुन गया है, जो सॉरी हमारा बेसन पूरा भुन गया है। तो अब देखिए, बेसन हमारा भुन गया है, कलर भी पूरा देख रहे हैं ना आप, चेंज हो गया। कई बार कुछ लोगों को ये लगता है कि बेसन भुना है कि नहीं भुना हमें कैसे पता चलेगा। ये एक पहचान है कि जब बेसन और घी एकदम से एक सार हो जाए, बेसन का रंग पीले से थोड़ा सा डार्किश हो जाए तो इसका मतलब है कि बेसन भुन गया है। अब हमने जो गुड़ लिया है, गुड़ क्या होता है, जो गुड़ का बूरा आता है ना, गुड़ का सॉरी पाउडर आता है, जैगरी पाउडर, उसमें थोड़े थोड़े दाने होते हैं, तो इसको मिक्सी में थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिएगा तो एकदम फाइन पाउडर बन जाता है। फिर दूसरी ध्यान रखने वाली बात दोस्तों ये है कि जब आप गुड़ के पाउडर को डाल रहे हो ना तो गरम गरम में ही डाल दीजिएगा। उससे क्या होगा ना कि गुड़ एकदम से उसके बेसन के अंदर ना मिक्स हो जाता है। ये देखिए, हाँ मैंने इसको इंडक्शन को पूरा बंद कर दिया है। इस स्टेज पर जैसे ही बेसन भुन जाएगा ना, आपको इंडक्शन बंद कर देना है। गैस पर बना रहे हैं तो गैस को बंद कर दीजिएगा और उसके बाद में इसमें आप मिक्स कीजिए। मिक्स करने के बाद में मैं अभी इसको पलट लूँगी, एक दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र करूँगी, क्योंकि अगर इसी में रहेगा ना तो क्या होगा कि हमारा जो बेसन है वो ठंडा नहीं हो पाएगा। तो जब भी आपको कोई भी चीज़ अगर ठंडी करनी है तो उसको उस बर्तन में मत रखिए, उसको ट्रांसफ़र कर लीजिए किसी दूसरे बर्तन में। ये लड्डू है ना, शुगरफ्री पेशेंट से हमारी मम्मी हैं, दादी हैं या घर में सास ससुर हैं, वो लोग फिर मीठी चीज़ें नहीं खा पाते हैं। तो ऐसे में आप क्या करोगे कि ये लड्डू जब आप बनाओगे तो वो खा सकते हैं। इसके अलावा हम खुद भी सोचते हैं कि भैया कोई हेल्दी चीज़ खाएं, मीठी जो वाइट शुगर है वो नुकसान तो करती है, हम सभी को पता है, और आजकल तो सभी लोग हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं। तो ये देखिए, मैंने गुड़ के जो मटेरियल था पूरा इसको यहाँ पर निकाल लिया और ये लड्डू मैंने बना लिए, ऊपर से लगा दिए काजू। इतने सुंदर और इतने टेस्टी लड्डू बने हैं कि आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे, इस बात की गारंटी है। और हाँ दोस्तों, आपको याद दिला दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। जल्दी ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, नई रेसिपी के साथ में।